जय श्री राम। मेरे धनु राशि के प्यारे जातक जातिका, मैं हूं आपके साथ आपका अपना Acharya Raj Mishra और आपका अपना बेहद खास कार्यक्रम लेकर के उपस्थित हूं, मानस jyotish ज्ञान। February कैसे व्यतीत होगा आपके लिए, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। और धनु राशि के लिए जब भी मैं बात करता हूं तो मुझे लगता है कि मैं एक ऐसी राशि के बारे में बात कर रहा हूं जो राशि ऊर्जा से भरपूर है, जो राशि मेहनत से भरपूर है, जिस राशि के लोगों को कोई भी काम दिया जाए तो बड़ी शिद्दत से उस काम को करते हैं। लेकिन जब भी उसकी पारितोषिक की बात की जाती है, यानी वो जो काम किया गया है उसका अप्रिसिएशन कैसे मिलेगा, उसका जो एक क्रेडिट मिलना चाहिए वो मिलेगा, तो शायद मैं बहुत कम मिलता हुआ देख पाता हूं। कालपुरुष के नौवें अंक की राशि है, बृहस्पति इस राशि के स्वामी हैं, पूर्व दिशा की राशि है, अग्नि तत्व राशि है अगर हम धनु राशि की बात करते हैं। और धनु राशि में इस बार क्या परिस्थिति रहने वाली है February में ग्रहों की, सो शुक्र स्वयं आपकी राशि में गोचर करेंगे, राहु आपके फोर्थ हाउस में, केतु आपके टेंथ हाउस में गोचर करेंगे, मंगल, सूर्य और बुध आपके सेकंड हाउस के अंतर्गत गोचर करेंगे, शनि आपके थर्ड हाउस में गोचर करेंगे, बृहस्पति आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे। आखिर ये पूरा समावेश किस चीज को दर्शाता है, क्या होगा इस राशि का, किस प्रकार की परिस्थितियां होंगी आखिर February में, क्या रखना होगी सावधानी। सो शुक्र के आपके राशि में 11 तारीख तक गोचर करने के कारण एक तो सबसे पहली चीज स्वास्थ्य को लेकर के ध्यान रखना है बस। हाँ, शुगर लेवल, क्योंकि सिक्स्थ लॉर्ड है शुक्र, शुगर लेवल थोड़ा हाई रहे इस प्रकार की परिस्थिति है, सो शुगर लेवल का ध्यान रखना है और मोटापे का ध्यान रखना है। बाकी आपका स्वास्थ्य एकदम बेहतरीन रहने वाला है, तो स्वास्थ्य को लेकर के चिंताएं आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अर्थ लाभ से भरपूर रहेगा, ध्यान रखिएगा। एक तो पंचम भाव का और उसके साथ नवम भाव का राजयोग जो है सेकंड हाउस के अंतर्गत बन रहा है। पंचम और नवम का राजयोग अकॉर्डिंग टू ऋषि पराशर एक बहुत बेहतरीन राजयोग जिसको कहा जा सकता है, वो आपकी राशि के अंतर्गत बनता हुआ दिख रहा है। तो इसका तात्पर्य यह है कि आपके लिए जो परिवर्तन रहेगा वो ये बहुत शानदार रहने वाला है। आपकी जो व्यवस्थाएं रहेंगी, यानी राजयोग बनने से कुछ महत्वपूर्ण पद आपको प्राप्त होंगे, अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात होंगे, घर में आपके मांगलिक कार्य का आयोजन होगा। किस चीज में सबसे अधिक आप बिजी रहने वाले हैं, सबसे अधिक जो आपकी व्यस्तता रहेगी इस महीने, स्पेशली 11 तारीख तक, 11 तारीख तक आप पारिवारिक रिलेशन को बेहतर करने में, पारिवारिक रिश्तों को ठीक करने में आपकी व्यस्तता सबसे अधिक रहने वाली है। इस प्रकार की कंडीशन आपकी राशि के अंतर्गत नजर आ रही है। पारिवारिक रिलेशन को ठीक करने में आप सबसे ज्यादा बिजी रहने वाले हैं, यह परिस्थिति आपकी राशि के अंतर्गत नजर आ रही है। अब ग्यारह तारीख के बाद आखिर क्या होगा? ग्यारह तारीख के बाद शेयर मार्केट में अगर आप पैसा लगाते हैं तो उससे बहुत सुंदर लाभ आपको प्राप्त होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अचानक पैसे की वृद्धि, धन की प्राप्ति आपको जरूर देखने को मिलेगी अपने जीवन के अंतर्गत। हाँ, बट कुछ सावधानियां आपको जरूर रखने की आवश्यकता होगी। किसी को पैसा देना नहीं होगा, दिया हुआ धन वापस प्राप्त हो इस प्रकार की परिस्थिति कम है और कहीं भी बड़े इन्वेस्टमेंट से आपको इस समय पर बचने की आवश्यकता जरूर रहेगी, क्योंकि पंचम भाव का संबंध बन रहा है नवम भाव के साथ। इस कारण से नौकरी में प्रमोशन के सुंदर योग आपके बनेंगे। विदेश में एजुकेशन प्राप्त करने के लिए इस टाइम पर किया गया प्रयास निश्चित रूप से आपके लिए सफलता प्रदान करने वाला होगा। किसी ऐसे राजनैतिक व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी जिसके मुलाकात से आपके जीवन में एक कुछ राजनैतिक जो वर्चस्व है वो आपका बढ़ने वाला है। सो अगर हम धनु राशि के लिए देखते हैं परिस्थितियों को लेकर के, तो इस माह की परिस्थिति मुझे अच्छी नजर आ रही है। प्रॉपर्टी के खरीदने में, प्रॉपर्टी को बेचने में इस बार आपको विशेष सावधानी की आवश्यकता है। प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने की परिस्थिति में आपको विशेष सावधानी की आवश्यकता है। यहां पर आप जो है वो थोड़ा सा ध्यान देंगे। प्रॉपर्टी कभी भी खरीद बेच रहे हैं तो उसके पेपर और बाकी चीजों पर लेकर ध्यान दें। यहां पर इस प्रकार के संयोग बन रहे हैं कि आपको धोखा प्राप्त हो, ऐसे कंडीशन आपकी राशि के अंतर्गत हैं। अच्छा, एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है, विवाह वैवाहिक जीवन में अगर हम इस महीने बात करें तो जीवन साथी के साथ स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी दिक्कतें जीवन साथी को रहेंगी। उनके साथ आपको क्या कोशिश करना है कि थोड़ा प्रेम संबंध बेहतर बना रहे, उनके साथ रिलेशन को बेहतर मेंटेन करके रखना है। तीन यात्राएं आपकी स्पेशली इस महीने दिख रही है, एक 12 से 14 के बीच में, दूसरी 26 से 30 की, दूसरी 26 तारीख को और तीसरी 28 तारीख को। तीन यात्राएं आपकी दिख रही हैं। भगवान कृपा करे आप सुखी रहे, यही शुभकामना है। हम लोग फिर मुलाकात करेंगे आ, इस कार्यक्रम में और उसके साथ रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे लाइव आता हूं, आप मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हैं। साथ साथ कोई भी प्रश्न है तो आप समय लेकर मुझसे बात कर सकते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।